आज फिर आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप एक pension लाभार्थी हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर वॉच करेगा। आपको बता दें कि केंद्र सरकार की तरफ से pension धारकों को नए साल का ज़बरदस्त तोहफा जारी कर दिया है, यानी कि 25 लाख pension लाभार्थियों को वन रैंक वन पेंशन के रिवीजन की मंजूरी मिल चुकी है। जी हां दोस्तों, 25 लाख pension लाभार्थियों को इसका लाभ मिलने वाला है। अब जो बाकी के pension लाभार्थी हैं उनको लाभ नहीं दिया जाएगा। दोस्तों, किन pension लाभार्थियों को रिवीजन के जो मंजूरी मिली है वन रैंक वन पेंशन की, किन्हें यह pension नहीं मिलेगी, उसके बारे में हम आपको तमाम जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, जिन व्यक्तियों को pension नहीं दी जाएगी उसकी भी घोषणा कर दी है। तो अगर आप भी वन रैंक वन पेंशन की मंजूरी को लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे थे, मांग कर रहे थे, तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा। तमाम जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, केंद्र सरकार की तरफ से pension धारकों को नए साल का ज़बरदस्त तोहफा दे दिया गया है। काफ़ी लंबे समय से pension लाभार्थी वन रैंक वन पेंशन के रिवीजन की मांग कर रहे थे। वहीं केंद्र कैबिनेट की बैठक में मोदी सरकार ने मंजूरी दे दी है, जिसका लाभ 25 लाख 25 लाख pension धारकों को मिलने जा रहा है। वहीं दोस्तों, हालांकि काफ़ी ऐसे pension लाभार्थी हैं जिसको वन रैंक वन पेंशन का जो लाभ है वह नहीं मिल पाएगा, रिवीजन का लाभ वह नहीं ले पाएंगे। अब वह कौन pension लाभार्थी है उसके बारे में भी दोस्तों हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपको बता दें, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर जी ने बताया है कि वन रैंक वन पेंशन का रिवीजन किया गया है। पहले इस योजना में 20 लाख साठ हजार पेंशनरों को लाभ मिलता था, लेकिन अब संशोधन के बाद 25 लाख को इसका फ़ायदा मिलने वाला है। यानी कि पहले इसका लाभ दोस्तों करीब बीस लाख साठ हज़ार लोगों को मिलता था, लेकिन अब पच्चीस लाख हो गए हैं जिनको लाभ मिलने वाला है। साथ ही यह लाभ देने के लिए सरकार पर इसका जो दोस्तों भार है वह करीब पचासी हज़ार, सॉरी, आठ हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का आने वाला है। यानी कि कर्मचारियों को जो यहाँ पर pension दी जाएगी उसका जो भार होगा आठ हज़ार पाँच सौ रुपये होगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि यह जो pension है वह किन व्यक्तियों को नहीं दी जाएगी। उससे पहले आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया है कि इसके तहत जुलाई 2019 से जून 2022 तक की अवधि का एरियर या बकाया भी दिया जाएगा। तो यह भी अनुराग ठाकुर जी ने बड़ी घोषणा कर दी है। इसका भी काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार किया जा रहा था। और दोस्तों आपको बता दें कि इसमें जो यहाँ पर तेईस हज़ार छः सौ अड़तीस पॉइंट जीरो सात करोड़ रुपए की राशि बनती है। उन्होंने कहा है कि इसका लाभ सभी रक्षा बलों से सेवानिवृत्त होने वाले और परिवार पेंशनरों को दिया जाएगा। दोस्तों यह लाभ जो कर्मचारी हैं जिनकी मृत्यु हो चुकी है उनकी विधवाओं को भी यह लाभ दिया जाएगा। इसका भी सरकार द्वारा जो फैसला है वह लिया गया है, घोषणा की गई है। आपको बता दें कि केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया है कि जिन रक्षा कर्मियों ने 1 जुलाई 2014 के बाद वीआरएस यानी कि जिन्होंने 1 जुलाई 2014 के बाद स्वयं ही रिटायरमेंट लिया है उन्हें इसका लाभ नहीं मिलेगा। जी हाँ, यहाँ पर उन pension लाभार्थियों को यह लाभ नहीं मिलने वाला है जिन्होंने एक सात दो हज़ार चौदह के बाद स्वयं ही रिटायर रिटायर लिया है। ठीक है, रिटायरमेंट हुए स्वयं ही, उन्हें इसका लाभ नहीं मिलने वाला है। उन्होंने बताया कि इस अवधि के बाद रिटायर हुए सुरक्षा कर्मियों को मिलाकर अब लाभार्थियों की जो संख्या है वह बढ़कर पच्चीस लाख तेरह हजार दो हो गई है जिनको लाभ अब मिलने वाला है। आई होप दोस्तों आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी और काफ़ी लंबे समय से OROP pension यानी कि वन रैंक वन पेंशन का इंतज़ार किया जा रहा था, मांग भी की जा रही थी रिवीजन को लेकर, जो कि दोस्तों अब पूरी हो चुकी है। दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। यदि आपका कोई सवाल हो तो सवाल कर सकते हैं और आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। दोस्तों अभी नया साल आने में कुछ ही दिन शेष हैं, लेकिन नए साल से पहले और भी कई बड़े तोहफे आप सभी को मिलने वाले हैं। दोस्तों तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑल पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, तभी आप वह संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। इस चैनल के माध्यम से जो भी आपको जानकारी दी जाती है वह मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक, ऑफिशियल वेबसाइट के मुताबिक आप तक जानकारी पहुंची जाती है, चाहे आप किसी भी राज्य के रहने वाले हों। दोस्तों केंद्र सरकार और राज्य सरकार की तमाम जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। तो अब चाहते हैं आपसे इजाज़त, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।